हम आपको सुरज मुखी के बीज के कुछ फायदों के बारे में बताएंगे सुरज मुखी के फूल पूरी दुनिया के खूब सुरत और चुनिंदा फूलों में से एक हैं ये फूल दिखने में बड़ा ही आकरशित लगता है आपको बता दें कि जितना ये फूल आकरशक दिखता है उससे कहीं ज्यादा ये गुणकारी होता है अगर बात स्वास्तकी करें तो सुरज मुखी के बीज बहुत ही खास भूमिका रखते हैं आज हम आपको अपने चानल कर्मा आरवेदा में सुरज मुखी के बीज के कुछ फायदों के बारे में बताएंगे अपने आज के विशे पर चर्चा करेंगे लेकिन पहले हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और सारी जानकारी आसानी से बाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं सुरज मुखी की सुन्दरता उसकी पंखडियों में होती है लेकिन जहां सेहत की बात आती है तो इसके लिए सुरज मुखी के बीज का प्रयोग लाबदायक होता है सूरज मुखी के बीज एक औशधी के रूप में काम करते हैं जिसका प्रयोग शरीर में होने वाली सबी बिमारियों से बचाता है जो किड्नी में खराबी का कारण बनते हैं लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि किड्नी के मरीज सुरज मुखी के बीज का प्रेयोग कर सकते हैं। किड्नी मरीजों को इससे दूरी रखनी चाहिए, क्योंकि इसमें पाय जाने वाले मिनरल्स, डैमेज हुई किड्नी को और ज्याता खराब कर सकते हैं। चलिए जानती हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। प्रेस्ट मात्रा में नमक का सेवन करती हैं, तो इससे उनके ब्लड में सोडियम की मात्रा बढ़ जाती है। जब सोडियम युक्त बलड को बार बार किड्नी साफ करती है तो इससे किड्नी के निफ्रॉंस डामेज हो जाते हैं जो किड्नी में खराबी का कारण बनते हैं इसके अलावा सुरज मुखी के बीच का प्रयोग आपको कैंसर जैसी गंभीर समस्या से भी बचाता है इसका सेवन महिलाओं को बहुत लाबदायक होता है क्योंकि ये ब्रेस्ट कैंसर जैसी समस्या को दूर करने में सहायक होता है सुरज मुखी के बीच आपकी हड्यों को मजबूत करने का काम करते हैं इसमें भरपूर मात्रा में आयन, जिंक और क्याल्शियम होता है जो बोन्स को स्वस्थ रखता है इस बात की जानकारी शायद ही आपको हो कि किड्नी का एक काम हड्यों को स्वस्थ रखने का भी होता है तो सुरज मुखी के बीच किड्नी के काम में उसकी मदद करते हैं इसके साथ ही सुरज मुखी के बीच आपको दिमागी रूप से अक्टिव रखते हैं अकसर बढ़ती उम्र के साथ दिमाग पर भी असर पढ़ने लगता है जिसके लिए सुरज मुखी के बीज काफी फायदे बंद होते हैं अगर बात करें डापटीज की समस्या की तो इसके लिए सुरज मुखी के बीज काफी लाबकारी है अगर आप सुरज मुखी के बीज का प्रयोग करते हैं तो इससे बलड में शुगर का स्तर साम्मान्य बना रहता है जो डियाबटीज की समस्या को दूर करता है जिससे किड्नी स्वस्त रहती है किडनी खरावी के प्रमुक कारनों में diabetes भी एक प्रमुक कारन माना जाता है सुरज मुखी के बीज का प्रयोग आपके शरीर में estrogen को कंट्रोल करता है अब आप सोच रहे हूँगे कि estrogen क्या है आपको बता दें estrogen एक प्रकार का hormone होता है जिसका संतुलन शरीर में कई तरह की परेशानी बना सकता है जैसे आप थाइरोड के शिकार हो सकते हैं या फिर आप डाइबिटीज और ब्रेस्ट कैंसर जैसी गमफीर बिमारी का शिकार हो सकते हैं इन सभी समस्याँ से बचने के लिए सूरजमुखी के बीज 100% सफल औशधी मानी गई है तो ये हैं सूरजमुखी के बीज के कुछ फायदे जो किड्नी को स्वस्त रखने में मदद करते हैं आईए एक नजर डालते हैं इनके कुछ नुकसान पर जो महिलाई प्रेगनेंट हैं या अपने शुशु को अपना दूद पिलाती हैं उन्हें इसका सेवन बिलकुल नहीं करना है इसका दिक सेवन पेट की परिशानिया दे सकता है ये भी हो सकता है कि किड्नी को इसके प्रयोग से अलर्जी की तिक्कत हो जाए तो इनके फाइदों के साथ साथ इनके नुकसान भी ध्यान रग कर आप सुरज मुखी के बीजों का प्रयोग करें ध्यान रहे किड्नी के मरीज इसका सेवन नहीं कर सकते अगर आप किडनी के समस्या से परिशान हैं तो आप कर्मा अर्वेदा से आर्वेदे को उपचार लें कर्मा अर्वेदा का पता और हेल्प लाइन नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है आप किसी भी वक्त हमें कॉल कर हमसे संपर्क कर सकते हैं और एक्सपर्ट्स की राय ले सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारे विडियो पसंद आईगो तो इसको लाइक और शेर जरूर करें